लौटते हुए क्यों बिछड़े थे दो प्रेमी। रेल पूरी रफ्तार से दौड़ रही थी, सब कुछ पीछे छोड़ते हुए, तेज बहुत तेज। अचानक ही उसकी स्पीड धीरे धीरे कम होने लगी। कोई छोटा सा स्टेशन था, रेल वहीं रुक गई। भीड़ का एक रेला सा मेरे डब्बे में चढ़ आया। मुंह हंसी आने को हुई यह सोच कर कि इन यात्रियों का बस चले तो शायद एक दूसरे के सिर पर पैर रख कर भी चढ़ जाएं। अचानक एक चेहरे को देखकर मैं चौंकी। वह अरुण था। वह भी दूसरे यात्रियों के साथ ऊपर चढ़ आया था। उसे देखते ही दिसंबर की कड़कड़ाती ठंड में भी मुझे पसीना आ गया। शायद उसने मुझे अभी नहीं देखा था, ये सोचकर मैंने राहत की सांस ली ही थी कि अचानक वह पलटा, डब्बे में सरसरी दृष्टि फिराते हुए। जैसे ही उसकी नज़र मुझ पर पड़ी, वह चौंक कर बोला, रेखा तुम। मैं अपने आप को संयत करने की कोशिश करने लगी। इस तरह कभी अरुण से मिलना होगा, इसकी तो मैं ने कल्पना भी नहीं की थी। मुझे लगने लगा दुनिया बहुत छोटी है, जहां बिछड़े हुए साथी कहीं न कहीं आपस में मिल ही जाते हैं। अरुण भी खुद को संभालने की कोशिश कर रहा था। बोला, सॉरी, मैंने आपको देखा नहीं था, वरना मैं इस डब्बे में न चढ़ता। खैर, अगला स्टेशन आने पर मैं डब्बा बदल लूंगा। उसके मुंह से अपने लिए आप सुनते ही मुझे एक धक्का सा लगा। मैं सोचने लगी, घटनाएं आदमी को कितना बदल देती हैं। समय की धारा में संबंध, रिश्ते नाते, यहाँ तक कि संबोधन भी बदल जाते हैं। कल तक मैं अरुण के लिए तुम थी और आज मेरे मुंह से एक सर्द आह निकलते निकलते रह गई। ये रेल मेरी बबौती नहीं है, मैंने स्वर को यथासंभव सहज बनाते हुए कहा, लेकिन अपने हाव भाव को छिपाने में मैं असमर्थ रही। अरुण के साथ ही डब्बे में दो माइनस चार बदमाश टाइप के लड़के भी चढ़ आए थे। पहले उनकी तरफ मेरा ध्यान नहीं गया था। अरुण को देखते ही मैं अपने होश खो बैठी थी। लाल कमीज पहने एक युवक मुझसे सटकर बैठ गया। अरुण ने भी उसे देखा था, लेकिन उसने फौरन ही मेरी तरफ से मुंह फेर लिया था। शायद उसे उस युवक का मेरे साथ इस तरह सटकर बैठना बर्दाश्त नहीं हुआ था, लेकिन मैं चाहती थी कि अरुण मेरी तरफ देखे। उसने अखबार के पीछे अपना चेहरा छिपा लिया था, लेकिन मैं जानती थी कि वह अखबार नहीं पढ़ रहा होगा, चोर नजरों से मुझे ही देख रहा होगा। दो साल अरुण के साथ रही हूँ, सब कुछ भूलकर सिर्फ उसी की बनकर। शायद अरुण अपनी आदत भूल चुका हो, मुझे किसी और के साथ बात करते देखते ही उसे गुस्सा आ जाता था। जिद्दी बच्चे जैसा ही तो व्यवहार रहा है उसका। जो आदत उसकी 26 साल में बनी थी वह दो साल में अपने को संभाल मैं कैब का इंतजार करने लगी। अचानक अरुण मेरे पास आया और बोला, सुनिए, मैं यहाँ के बारे में कुछ नहीं जानता। आपको अगर कोई परेशानी न हो तो मुझे यहाँ के किसी होटल तक पहुँचा दीजिए। मैं देख रही थी कि अरुण ये सब कुछ कहते हुए हिचकिचा रहा था। पहले की तरह उसके स्वर में न अपनापन था, न बेफिक्री। मैं उसके साथ ही कैब में बैठ गई। फिर मैं सोचने लगी कि अरुण को मैं अपने घर ले चलूं तो शायद उसे दोबारा पा सकूं, लेकिन लेकिन अगर अरुण ने मना कर दिया तो इस तो ने सारी बात पर फुल स्टॉप लगा दिया। लेकिन न जाने कैसे मेरी दबी इच्छा बाहर निकल ही आए। मैं कह बैठी, आपको परेशानी न हो तो मेरे घर पर रुक जाए। तुम्हारे घर? अरुण ने आश्चर्यचकित होकर कहा। उसकी स्वीकृति पाकर मैंने कैब वाले को अपने घर की तरफ चलने का इशारा किया। मेरे दिल से एक बोझ सा उतर गया। पंद्रह मिनट में ही कैब मेरे घर तक पहुंच गई। अपने कमरे की अस्तव्यस्त हालत के कारण मुझे अरुण के सामने शर्म आने लगी। अरुण कमरे का निरीक्षण कर रहा था, बोला, कमरा तो तुम्हें अच्छा मिल गया है। हाँ, पाँच हजार रुपये किराया है इसका, इससे कम में तो मिल ही नहीं सकता, मैं कह गई। तरोताजा होने के लिए अरुण बाथरूम में चला गया। इतनी देर में मैंने सब चीज़ें करीने से लगा दी। नाश्ते का इंतजाम भी कर लिया। अरुण को क्या क्या पसंद है ये सब मुझे अभी तक याद था। उसे नाश्ता करा कर मैं भी नहाने चली गई। क्या खाएगा? बहुत दिनों बाद मैंने किसी से पूछा था। अरुण अपने सामने चार साल पहले वाली रेखा को देखकर चौंक गया था। वह रेखा भी तो उससे सब कुछ पूछकर बनाती थी जो रोज बनाती हो, अरुण ने कहा। फिर मेरे जी में आया कि कह दूं, अरुण, रोज मैं खाना बनाती ही कहाँ हूँ। औरत सिर्फ अपना पेट भरने के लिए खाना नहीं बनाती, उसकी कला तो दूसरों को तृप्त करने के लिए होती है। जब कोई खाने वाला ही नहीं तो मैं खाना किसके लिए बनाती। लेकिन मैं कुछ भी ना कह पाए। चुपचाप मैंने अरुण की पसंद की चीजें बना ली, लेकिन हम दोनों में से कोई भी एक कौर भी आराम से नहीं खा पाया। हर कौर के साथ कुछ न कुछ घुटता जा रहा था। रात हो चुकी थी। अरुण भी इधर उधर टहल कर लौट आया था। मैंने आपका बिस्तर लगा दिया है, बगल में मेरी सहेली रहती है, मैं वहां सो जाऊंगी, मैंने कहा तो अरुण आहत होकर बोला, रेखा, आदमी को कुछ तो विश्वास करना ही चाहिए। मैं इतना नीच तो नहीं हूँ। इससे आगे सुनने की मेरी हिम्मत नहीं थी। मैंने वहीं बिस्तर लगा लिया। सारी रात जागते हुए ही बीती। अरुण भी जागता रहा और हम दोनों ही एक दूसरे की नज़र बचाकर एक दूसरे को देखते रहे। रोज की तरह सूरज निकल आया था अपनी अंजलि में ढेर सारी आस्थाएं लिए, विश्वास लिए। मैंने सोचा, मेरा रोज का काला सूरज आज क्या मेरे लिए भी नई आशाएं लेकर आया है। मैंने जल्दी जल्दी खाना बनाया, ऑफिस जो जाना था। अरुण चुपचाप लेटा हुआ था, न जाने वह क्या सोच रहा था। मैंने तैयार होकर चाबी उसे पकड़ाते हुए कहा, खाना बना हुआ है, खा लेना। ऑफिस से जल्दी आ सको तो अच्छा है। अरुण ने कहा तो मेरी इच्छा हुई कि काश अरुण यही कह देता, रेखा आज तुम ऑफिस मत जाओ। लेकिन मैं जानती थी अरुण ऐसा नहीं कह पाएगा। उस समय भी तो वह ऐसा नहीं कह पाया था जब मैं हमेशा हमेशा के लिए उसका घर छोड़ रही थी। तब आज कैसे कह सकता था जबकि मैं वापस लौटने के लिए ही जा रही थी। ऑफिस में भी अरुण को नहीं भूल पाए। कितना परेशान हो रहा होगा वह, शायद पहचान का नया सिरा ढूंढने की कोशिश में हो। इसी उधेड़बुन में मैं जल्दी ही घर लौट आई। मैं खाने के लिए मेज साफ करने लगी। अरुण का बैलेट वहीं रखा था, उसे हटाकर मेज साफ करने की सोच जैसे ही मैंने बैलेट हटाया, उसमें से एक फोटो नीचे गिर पड़ी। एकाएक मैं चौंक पड़ी। किसी बच्चे का फोटो था। सहसा मुझे एक धक्का सा लगा। मैं नीचे, बहुत नीचे गिरती जा रही हूँ और अरुण लगातार ऊपर चढ़ता जा रहा है। अब मैं अरुण को कभी नहीं पा सकूंगी। पहले एक छोटी सी आशा थी कि शायद उसे दोबारा कभी पा लूंगी, लेकिन आज उस आशा ने भी दम तोड़ दिया था। अरुण का बच्चा है तो पत्नी भी होगी। जो बात पिछले 24 घंटों में मैं अरुण से नहीं पूछ पाई थी, उसका उत्तर अपने आप ही सामने आ गया था। अरुण के पास सब कुछ था, पत्नी, बेटा, लेकिन मेरे पास बहुत प्यारा बच्चा लग रहा है। क्या नाम है इसका? मैंने किसी तरह पूछा। अंशुक कहते हुए अरुण के चेहरे पर अपराधबोध उतर आया था। मेरे गले में फिर से कुछ अटकने लगा था। अरुण का भी शायद यही हाल था। कभी हम दोनों ने यही नाम अपने बच्चे के लिए सोचा था। आज अंशुक अरुण का पुत्र है, लेकिन मेरा पुत्र क्यों नहीं है? अंशुक मेरा पुत्र भी तो हो सकता था। मैं मन ही मन कुलबुलाने लगी, अरुण, क्या तुमने हमारे उस घर में लिपटी धूल को पोंछने के साथ साथ मुझे भी पोंछ डाला है। क्या तुम मुझे अपने दिल से निकाल सके हो? तुमने अपने पुत्र का नाम अंशुक क्यों रखा? मैं ढेरों सवाल पूछना चाहती थी, लेकिन कुछ भी पूछने की मेरी हिम्मत एक बार फिर जवाब दे गई। अब तो शायद मेरी जिंदा रहने की ताकत भी खत्म हो जाएगी। अभी तक झूठी ही सही, लेकिन फिर भी आशा तो थी ही पीछे लौटने की। लेकिन अब तो सब दरवाजे बंद हो चुके हैं और आगे भी रास्ता बंद दिखाई दे रहा है। अब मैं कहाँ जाऊंगी? हार, हार, इस हार ने तो मुझे अंदर तक तोड़ डाला है। फिर भी मैं शीघ्र ही संभल गई। इन चार सालों के एकाकीपन ने मुझे इतना तो सिखा ही दिया था कि परिस्थितियों के अनुसार अपने को किस तरह काबू में रखना चाहिए, कहाँ चलना है। मैं सहज होकर तैयार हो गई थी। अब तक मैं समझ चुकी थी कि अरुण अब मेरा केवल परिचित मात्र रह गया है, लेकिन फिर भी मैंने लाल बॉर्डर वाली पीली साड़ी पहनी थी। अरुण अपनी पसंद की साड़ी में मुझे देखता ही रह गया था। मैंने फिर मन ही मन कहा, क्या देख रहे हो अरुण? मैं वही रेखा हूँ, कुछ भी कहीं भी नहीं बदला है। फिर किस वजह से हम एक दूसरे से इतनी दूर हो गए हैं? मैंने सिर झटक दिया। सीढ़ियाँ उतरते ही हम भीड़ भरी सड़क का एक अंग बन गए। उस दिन मैं थक कर चूर हो गई थी, पर मेरी आंखों में नींद कहाँ थी। अरुण भी पिछला कुछ नहीं भूला था। वह लगातार सिगरेट पीता रहा। फिर अचानक बोला, रेखा, वैसे तो अब तुम पर मेरा कोई हक नहीं, लेकिन तब भी कह रहा हूँ, इतनी दूर अकेली मत रहो। लौट आओ वापस लखनऊ। नौकरी करना इतना जरूरी तो नहीं। मेरे गले में कुछ अटकने लगा। अरुण को औरतों का नौकरी करना कभी पसंद नहीं आया। मैंने फिर कहना चाहा, अरुण, नौकरी करना उनके लिए जरूरी नहीं जिनके पास सब कुछ हो, मेरे पास तो कुछ भी नहीं। फिर पिछला सब भुलाने के लिए ही तो मैं इतनी दूर आई हूँ, वरना नौकरी तो मुझे वहाँ भी मिल जाती। लखनऊ वापस लौटकर मैं क्या जिंदा भी रह पाऊंगी? जब अतीत बुरे सपने की तरह पीछा करेगा तो उससे मैं कैसे बचेंगी? कहाँ कहाँ भागूंगी? किस किस से बचूंगी? नहीं अरुण, मुझे वापस लौटने को मत कहो। मुझे झूठी मृग तृष्णा में मत फंसाओ। जानते हो, रेतीली चट्टानों के पीछे भागने वाले को प्यासा ही भटकना पड़ता है। मेरी आह निकल गई। मैंने कोई उत्तर नहीं दिया। अपनी पीड़ा को मैं किससे कहती? जिसे मैंने तनमन से पागलपन की हद तक प्यार किया था, उसी ने मुझे गलत समझा था, मुझ पर अविश्वास किया था। इसी वजह से मेरा दबा आत्मसम्मान सिर उठा चुका था और फिर मैंने कठोर फैसला कर ही लिया था। तब मैं अरुण से यह कहकर चली आई थी, अरुण, अविश्वास करना तुम्हारी आदत में शामिल हो चुका है। डॉट, इसलिए तुम मेरी किसी बात पर अब विश्वास नहीं कर पाओगे। मैं जा रही हूँ, यकीन मानो अब कभी मैं तुम्हारे दरवाजे पर लटकर नहीं आऊंगी। मुझे याद आया, अरुण उस वक्त अचकचा रहा था, लेकिन कुछ कह नहीं पाया था और तब मेरा सब कुछ लखनऊ में ही छूट गया था। फिर कोलकाता ने ही मुझे नई जिंदगी दी थी। राकेश कहाँ है आजकल? अचानक मेरे मुंह से निकल गया। अरुण ने कंधे सीधे कर सिगरेट ली। मैंने महसूस किया वो कुछ ज्यादा ही सिगरेट पीने लगा है। मुंह से धुआं निकालते हुए उसने कहा, अमेरिका में है। वहीं उसने किसी बंगाली लड़की से शादी कर ली है। मुझे चक्कर सा आने लगा, यानी सब आगे बढ़ गए हैं। राकेश अमेरिका में है अपनी पत्नी के पास। मुझ पर अविश्वास करने वाला मेरा पति भी अपनी पत्नी और बच्चों के साथ है। तो क्या मैं ही अभिशप्त हूँ? क्या मेरा कारावास कभी खत्म नहीं होगा? अपने लिए निर्णय पर अब मुझे पछतावा होने लगा। झूठे आत्मसम्मान के चक्कर में मुझे क्या मिला? अतीत के चंद सुखद पन्ने और अंधकार में एकाकी भविष्य ही न, जहां भटक जाने पर भी अब मुझे कोई पुकारने वाला नहीं। अभी तक कभी रोई नहीं थी, फिर इस वक्त ही क्यों मुझे पछतावा हो रहा है? तब मैं खुद ही तो उन सारे दरवाजों को बंद कराई थी हमेशा हमेशा के लिए। एक सवाल ने मेरे मन में हलचल मचा दी थी। अरुण से उस समय नहीं पूछ पाई थी, सोचा था अरुण खुद पूछेगा और मैं झूठा आत्मसम्मान छोड़कर उस के पास वापस चली जाऊंगी, लेकिन उसका भी त आत्मसम्मान बाधक बना हुआ था। इसलिए तो मेरे इस सवाल का जवाब मुझे नहीं मिल पाया था। अरुण, तुमने मुझ पर अविश्वास क्यों किया? मैंने तो तुम्हें हमेशा ही चाहा। एक ही छत के नीचे, एक ही बिस्तर पर लेटे हम क्या एक दूसरे से इतना दूर हो गए थे कि एक दूसरे को समझा नहीं सकते थे या समझा नहीं सकते थे? मुझे याद है, चार साल पूर्व की घटना, लग रहा था जैसे अभी कल ही घटी है। आज राकेश आया था, हम कितनी देर बातें करते रहे, पता ही न चला। मेरी आवाज पर अरुण कुछ चौंक सा गया था, बोला था, अच्छा, कब आया था? मुझसे मिला नहीं। लेकिन मैंने अरुण की बात पर ध्यान नहीं दिया था। तब अरुण अपने अंदर एक वहम पाल बैठा था, फिर वो उसे पालता ही रहा था।
जाने अनजाने मैं ने भी उस वहमरूपी पौधे को और सींच दिया था। कहा था, तुमसे अच्छा ही है वह। उस वक्त उम्र के उस मोड़ पर रंगीन दुनिया में विचरते हुए मैंने यथार्थ के धरातल पर उतरने की जरूरत नहीं समझी थी। प्यार के आवेश में मैं सब कुछ भूल गई थी। प्यार के साथ समझदारी भी चाहिए। अरुण पर अगाध विश्वास के कारण ही तो मैं सबसे हंसती हुई बोलती रहती थी। लेकिन तभी मैंने महसूस किया था कि अरुण बदलता जा रहा है। हमारे संबंधों में अजीब सा ठंडापन आ गया है। जब हम दोनों बैठते तो बीच में एक निशब्द सन्नाटा पसरा रहता। पहले दूर रहते हुए भी एक दूसरे के सुखद स्पर्श का एहसास होता रहता था, लेकिन अब स्थिति में एक अजीब सा अंतर आ गया था। मैं अरुण के पास जाने की कोशिश करती तो लगता अरुण मेरी आंखों में किसी और को तलाश रहा है। अरुण ऊपर से अब ठंडी राख की तरह लगने लगा था, लेकिन उसका अंतर जल रहा था, क्रोध से या फिर ईर्ष्या से। और फिर एक दिन ठंडी राख के अंदर जलते अंगारों से मन जल उठा था, बुरी तरह झुलस गया था। अब अरुण लौट रहा था अपने बच्चे और पत्नी के पास, जो व्याकुलता से उसका इंतजार कर रहे होंगे। मैं अरुण को स्टेशन छोड़ने गई थी। मेरा पल्ला हवा में लहरा कर अरुण के कंधे से लिपट गया था, जो शायद मेरे लौट जाने की इच्छा को प्रकट कर रहा था। हम दोनों ही चुप थे। कितने अनपूछे प्रश्न हमारे बीच तैर रहे थे। रेल आ गई। दो माइनस तीन मिनट बाकी थे। मैं पूछना चाह रही थी, अरुण, क्या सारा दोष मेरा ही था? तुम निर्दोष थे, तब फिर मुझे ही क्यों सजा भुगतनी पड़ रही है? क्या इसलिए कि मैं तुम्हें आज भी भुला नहीं पाई हूँ? रेल ने सीटी दे दी। अरुण लपक कर डब्बे में चढ़ गया। बंद मुट्ठी से कुछ फिसलने लगा था। खिड़की पर रखे मेरे कांपते था, पर अरुण ने हौले से अपना हाथ रख दिया था और फिर धीरे से बोला था, अपना ख्याल रखना। रेल चल चुकी थी। टू टू थ्री दिन का सुखद वर्तमान झटके से फिसल गया था। अरुण लौट रहा था अपने परिवार के पास और मुंह झझे। मुझे इन फिसले हुए कणों को सहेज कर रखना था। मैं सिसक पड़ी थी मन ही मन बड़बड़ाते हुए, अरुण, तुम्हारा तो इंतजार हो रहा होगा, लेकिन मेरा अब कौन इंतजार करेगा? तुम्हारी कहानी शायद यहीं समाप्त हो जाएगी, लेकिन मेरी कहानी तो यहीं से शुरू हो रही है, नए सिरे से। और मेरे पैर उस रास्ते पर बढ़ चले जिसे मैं खुद भी नहीं जानती। सप्ताह का एक दिन ऋचा की क्या थी गलती? अजय अभी भी अपनी बात पर अडिग थे। नहीं शोभा, नहीं। जब बेटी के पास हमारे लिए एक दिन का भी समय नहीं है तब यहाँ रुकना व्यर्थ है। मैं क्यों अपनी कीमती छुट्टियाँ यहाँ रहकर बर्बाद करूँ? और फिर रह तो लिए महीना भर। पर शोभा अभी भी असमंजस में ही थी। हम लोग पूरे दो महीने के लिए आए हैं, इतनी मुश्किल से तो आपकी छुट्टियां मंजूर हो पाई हैं, फिर आप जल्दी जाने की बात कहोगे तो ऋचा नाराज होगी। ऋचा, ऋचा, अरे उसे हमारी परवाह कहाँ है? हफ्ते का एक दिन भी तो नहीं है उसके पास हमारे लिए। फिर हम अभी जाएं या महीने भर बाद, उसे क्या फर्क पड़ता है? अजय फिर बिफर पड़े थे। शोभा खामोश थी। पति के मर्म की चोट को वह भी महसूस कर रही थी। अजय क्या वह स्वयं भी तो इसी पीड़ा से गुजर रही थी। अजय को तो उस समय भी गुस्सा आया था जब फोन पर ही ऋचा ने खबर दी थी, मामा जल्दी यहाँ आओ, आपको सौरभ से मिलवाना है। सच, आप लोग भी उसे बहुत पसंद करेंगे। सौरभ मेरे साथ ही माइक्रोसॉफ्ट में कंप्यूटर इंजीनियर है। डैशिंग पर्सनैलिटी, प्लीजिंग बिहेवियर और भी पता नहीं क्या क्या कहे जा रही थी ऋचा। अजय का पारा चढ़ने लगा, फोन रखते ही बिगड़े थे। अरे बेटी को पढ़ने भेजा है, वह वहां एम एस करने गई है या अपना घर बसाने। दामाद तो हम भी यहाँ ढूंढ लेंगे, भारत में क्या अच्छे लड़कों की कमी है, कितने रिश्ते आ रहे हैं। फिर हमारी इकलौती लाडली बेटी, हम कौन सी कमी रहने देंगे। बड़ी मुश्किल से शोभा अजय को कुछ शांत कर पाई थी। आप गुस्सा थूक दीजिए, देखिए पसंद तो बेटी को ही करना होगा, तो फिर यहाँ या वहाँ क्या फर्क पड़ता है। अब हमें बुला रही है तो ठीक है, हम भी देख लेंगे। अरे हमें तो वहाँ जाकर बस उसकी पसंद पर मुहर लगानी है, उसे हमारी पसंद से क्या लेना देना, हम तो अब कुछ कह ही नहीं सकते हैं, अजय कहे जा रहे थे। बाद में ऋचा के और दो माइनस तीन फोन आए थे। बेमन से ही सही पर जाने का प्रोग्राम बना। अजय को बैंक से छुट्टी मंजूर करानी थी, पासपोर्ट वीजा बनना था। दो महीने तो इसी में लग गए। अब इतनी दूर जा रहे हैं, खर्चा भी है तो कुछ दिन तो रहें, यही सब सोच कर दो महीने रुकने का प्रोग्राम बनाया था। पर यहाँ आकर तो महीना भर काटना भी अजय को मुश्किल लगने लगा था। ऋचा का छोटा सा एक कमरे का अपार्टमेंट, गाड़ी यहाँ अजय चला नहीं सकते थे, बेटी ही कहीं ले जाए तो जाओ। थोड़े बहुत बस के रूट पता किए, पर अनजाने देश में सभी कुछ इतना आसान नहीं था। फिर सबसे बड़ी बात तो ये कि ऋचा के पास समय नहीं था। सप्ताह के पाँच दिन तो उसकी व्यस्तता के होते ही थे। सुबह सात बजे घर से निकलती तो लौटने में रात के आठ साढ़े आठ बजते। दिन भर अजय और शोभा अपार्टमेंट में अकेले रहते। बड़ी उत्सुकता से वीकेंड का इंतजार रहता, पर शनिवार इतवार को भी ऋचा का सौरभ के साथ कहीं जाने का कार्यक्रम बन जाता। एक माइनस दो बार ये लोग भी उनके साथ गए, पर फिर अटपटा सा लगता। जवान बच्चों के बीच क्या बात करें, इसलिए अब खुद ही टाल जाते। सोचते बेटी स्वयं ही कुछ कहे, पर ऋचा भी तो आराम से सौरभ के साथ निकल जाती। सब कुछ तो बेटी ने तय कर ही लिया है, बस हमारी पसंद का ठप्पा लगवाना था उसे, पर बुलाया क्यों था हमें जब सप्ताह का एक दिन भी उसके पास हमारे लिए नहीं है। अजय का ये दर्द शोभा भी महसूस कर रही थी, पर क्या कहें। अजय ने तो अपना टिकट जल्दी का करवा लिया था, एक ही सीट खाली थी। कह दिया ऋचा से कि बैंक ने छुट्टियां कैंसल कर दी हैं। माँ तुम तो रुक जाती। ठीक है, पापा महीना भर रह ही लिए, छुट्टियां नहीं हैं और अभी फिलहाल तो सीट भी एक ही मिल पाई है। शोभा ने चुपचाप अजय की ओर देखा था। भाई तुम्हारी तुम जानो, जब तक चाहो बेटी के पास रहो, जब मन भर जाए तो चली आना। अजय की बातों में छिपा व्यंग्य भी वह ताड़ गई थी, पर क्या कहती, मन में जरूर यह विचार उठा था कि ठीक है ऋचा ने पसंद कर लिया है सौरभ को, पर वह भी तो अच्छी तरह परख ले, अभी तो ठीक से बात भी नहीं हो पाई है और फिर उसके इस व्यवहार से अजय को चोट पहुंची है, ये भी तो समझाना होगा बेटी को। अजय तीसरे दिन चले गए थे, अब और अकेलापन था। बेटी की तो वही दिनचर्या थी, क्या करें। इधर सुबह टहलने का प्रोग्राम बनाया तो सर्दी, जुकाम, खांसी सब। जब दो माइनस तीन दिन खांसते हो गए तो ऋचा ने ही उस दिन सुबह सुबह माँ से कह दिया, जब वह चाय बना रही थी, अरे आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, पास ही डा डैनियल का नर्सिंग होम है, वहां दिखा दूं आपको। अरे नहीं, शोभा ने चाय का कप उठाते हुए कहा, खांसी ही तो है, गरम पानी लूंगी, अदरक की चाय तो ले ही रही हूँ। वैसे मेरे पास कुछ दवाएं भी हैं, अब यहाँ तो क्या है, हर छोटी मोटी बीमारी के लिए ढेर से टेस्ट लिख देते हैं। नहीं माँ, डा डैनियल ऐसे नहीं हैं, मैं उनसे दवा ले चुकी हम। एक बार पैर में एलर्जी है थी न, तब बिना बात में टेस्ट नहीं लिखेंगे, और उन की पत्नी एनी भी मुझे जानती हैं, अभी मेरे पास टाइम है, आपको वहां छोड़ दूं। वैसे क्लिनिक पास ही है, आप पैदल ही वापस आ जाना, घूमना भी हो जाएगा। ऋचा ने ये सब इतना जोर देकर कहा था कि शोभा को जाना ही पड़ा। डा डेनियल का क्लिनिक पास ही था। सुबह से ही काफी लोग रिसेप्शन में जमा थे। नर्स बारी बारी से सबको बुला रही थी। यहाँ सभी चीजें एकदम साफ सुथरी करीने से लगी हुई लगती है और लोग कितने अनुशासन में रहते हैं। शोभा की विचार श्रृंखला शुरू हो गई थी। उधर ऋचा कहे जा रही थी, माँ, डा डेनियल ने अपनी नर्स से विवाह कर लिया था और अस्पताल तो वही संभाल रही हैं, किसी डॉक्टर से कम नहीं है। अभी पहले डा डेनियल की माँ आपका बायोडेटा लेंगी। पचहत्तर से कम उम्र क्या होगी, पर सारा सेक्रेटरी का काम वही करती हैं। अपने बेटे के साथ ही रहती होंगी, शोभा ने पूछा। डॉट नहीं, रहती तो अलग हैं। असल में बहू से उनकी बनती नहीं है, बोलचाल तक नहीं है, पर बेटे को भी नहीं छोड़ पाती हैं, तो यहाँ काम करती हैं। शोभा को ऋचा की बातें कुछ अटपटी सी लगने लगी थी। उधर नर्स ने अब शोभा का ही नाम पुकारा था। अच्छा माँ, मैं अब चलूं, आप अपनी दवा लेकर चली जाना, रास्ता तो देख ही लिया है ना, बस पाँच मिनट पैदल का रास्ता है, ये रही कमरे की चाबी, कहकर ऋचा तेजी से निकल गई थी। नर्स ने शोभा को अंदर जाने का इशारा किया। अंदर कमरे में बड़ी सी मेज पर कंप्यूटर के सामने डा मिसेज जॉन बैठी थीं। हाय, how are you, वही चिर परिचित अंदाज इस देश का अभिवादन करने का। So Mrs Shobha Prasad, what is your problem? और इसी के साथ मिसेज जॉन की उंगलियां खटाखट कंप्यूटर पर चलने लगी थीं। शोभा धीरे धीरे सब बताती रहीं, पर वह भी अभिभूत थी। इस उम्र में भी मिसेज जॉन बनावट श्रृंगार की कम शौकीन नहीं थी। करीने से कटे बाल, होंठों पर लाल गहरी लिपस्टिक, आंखों में काजल, चुस्त जीन्स और जैकेट। हालांकि उनके चेहरे से उम्र का स्पष्ट बोध हो रहा था, हाथ की उंगलियां तक कुछ टेढ़ी हो गई थीं। क्या पता अर्थराइटिस रहा हो, फिर भी कितनी चुस्ती से सारा काम कर रही थीं। अब आप उधर जाओ, डा डेनियल देखेंगे आपको। शोभा सोच रही थी कि माँ होकर भी यह महिला यहाँ बस जॉब के एटिकेट्स की तरह ही व्यवहार कर रही हैं। कहीं से पता नहीं चल रहा है कि डा डेनियल उसी के बेटे हैं। डा डेनियल की उम्र भी पचास माइनस पचपन से कम क्या होगी, लग भी रहे थे। एनी भी उसी उम्र के आसपास होगी, पर वह काफ़ी चुस्त लग रही थी और उसकी उम्र का एहसास नहीं हो रहा था। बनावट श्रृंगार तो खैर यहाँ की परंपरा है। You are Richa's mother, डा डेनियल ने देखते ही पूछा था। शायद ऋचा ने फोन कर दिया होगा। खैर, उन्होंने कुछ दवाएं लिख दी और कहा, आप इन्हें लें, फिर फ्राइडे को और दिखा दें, आपको रिलीफ हो जाना चाहिए, नहीं तो फिर मैं और देख लूँगा।
ओके डॉक्टर, शोभा ने राहत की सांस ली। चलो जल्दी छूटे। दवाएं भी बाहर फार्मेसी से मिल गई थीं। पैदल घर लौटने से घूमना भी हो गया। दिन में कई बार फिर मिसेज जॉन का ध्यान आता कि वह भी तो माँ है, पर ऋचा ने कैसे इतनी मैकेनिकल लाइफ से अपने आप को एडजस्ट कर लिया है। वहाँ देखकर तो लगता ही नहीं है कि माँ की बेटे बहू से कोई बात भी होती होगी। ऋचा भी कह रही थी कि माँ अकेली हैं, अलग रहती हैं, अपने टाइम पर आती हैं, कमरा खोलती हैं, काम करती हैं। पता नहीं, शायद इन लोगों की मानसिकता ही अलग हो, जैसे दर्द इन्हें छू नहीं पाता हो, तभी तो इतनी मुस्तैदी से काम कर लेते हैं। शोभा को फिर ऋचा का ध्यान आया। इस वीकेंड में वह बेटी से भी खुलकर बात करेगी। भारत जाने से पहले सारी मन की व्यथा उड़ेल देना जरूरी है। वह थोड़ी ही मिसेज जॉन की तरह हो सकती हैं। वैसे डा डैनियल की दवा से खांसी में काफ़ी फायदा हो गया था। फिर भी ऋचा ने कहा, माँ आप एक बार और दिखा देना, चाहो तो इन दवाओं को और कंटिन्यू करा लेना। वह भी सोच रही थी कि फ्राइडे को जा कर डॉक्टर को धन्यवाद तो दे ही दूं, पैदल घूमना भी हो जाएगा। सबसे रहस्यमय व्यक्तित्व तो उन्हें मिसेज जॉन का लगा था, इसलिए उनसे भी एक बार और मिलने की इच्छा हुई थी। आज अपेक्षाकृत कम भीड़ थी। नर्स ने बताया कि आज एनी भी नहीं आई है, डॉक्टर अकेले ही हैं। क्यों, एनी छुट्टी रखती है न फ्राइडे को? अच्छा, पर सेक्रेटरी, हाँ आप इधर चली जाओ, पर जरा ठहरो, मैं देख लूँ। मिसेज जॉन के कमरे के बाहर अब शोभा के भी पैर रुक गए थे। शायद वह फोन पर बेटे से ही बात कर रही थी। पर डैनी, पहले ब्रेकफास्ट कर लो, फिर देखना पेशेंट को। यस, मैंने मफी बनाए थे, लाई हूँ और यहाँ काफ़ी भी बना ली है। Yes come soon. Okay, आप जाइए, नर्स ने कहा तो शोभा अंदर गईं। वास्तव में आज मिसेज जॉन काफ़ी अच्छी लग रही थी। आज जॉन वाला एटीट्यूड भी नहीं था उनका। Hello Mrs Shobha, you are okay now? चेहरे पर मुस्कान फैल गई थी मिसेज जॉन के। Yes, I am fine. Doctor साहब ने अच्छी दवाएं, okay, he is coming here, यहीं आपको देख लेंगे। आप काफ़ी लेंगी? मिसेज जॉन ने सामने रखे कप की ओर इशारा किया। नो थैंक्स, अभी ब्रेकफास्ट करके ही आई हूँ। शोभा को आज मिसेज जॉन काफ़ी बदली हुई और मिलनसार महिला लगी। You are also looking very cheerful today, वह अपने को कहने से रोक नहीं पाई थी। ओह थैंक्स, मिसेज जॉन भी खुलकर हंसी थी। Because today is Friday, this is my day. मेरा बेटा आज मेरे पास होगा, हम लोग नाश्ता करेंगे। आज एनी नहीं है इसलिए you know Mrs Shobha, week.
का यही एक दिन तो मेरा होता है। This is my day, only day in the full week, Mrs John कहे जा रही थी और शोभा अभिभूत सी उनके चेहरे पर आई चमक को देख रही थी। शब्द अभी भी कानों में गूंज रहे थे, only one day in a week. फिर अजय याद आए, बेटी के पास सप्ताह भर में एक दिन भी नहीं है हमारे लिए। अजय का दर्द भरा स्वर, और आज उसे लगा मानसिकता कहीं भी अलग नहीं है। वही माँ बाप का हृदय, वही आकांक्षा, फिर अलग कहाँ हैं हम लोग। Only day in a week वाक्य फिर ठक ठक कर दिमाग पर चोट करने लगा था।